Hello friend, welcome to Gyaan plus. आज इस वीडियो में हम आपको उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से संबंधित एक बड़ी अपडेट बताने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, UPSSSC LETEST UPDATE NEWS। इस वीडियो में हम आपको लेखपाल भर्ती से संबंधित एक महत्वपूर्ण खबर बताने जा रहे हैं। जो इनपुट निकल के सामने आ रहा है उसी प्रकार से हम आपको ये खबर देने जा रहे हैं। अंतिम रिजल्ट के बारे में इसकी चर्चा चल रही है, तो लेखपाल की अंतिम रिजल्ट अगले पाँच दिनों के भीतर आपको आयोग की website U P triple S C dot G O V dot in पर देखने को मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, ये संभावना जताई जा रही थी और लगभग लगभग इस पर मुहर भी लगने जा रहा है। अब आयोग का कहना भी लगभग लगभग स्पष्ट हो चुका है। अगले पाँच दिनों के अंदर आपको लेखपाल भर्ती का अंतिम रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, क्योंकि आपको पता ही होगा 31 जुलाई 2022, जी हाँ दोस्तों 2022 को इसका जो मुख्य परीक्षा का एग्ज़ाम कराया गया था, तब से डेढ़ साल का समय हो चुका है, अभी तक इसका कोई अता पता नहीं था। तो काफ़ी तेज़ी से काम चला, डीवी जल्दी से जल्दी कराई गई और अब जाके फाइनल रिजल्ट पे बात किया जा रहा है, जो कि आपको अगले पाँच दिनों के अंदर देखने को मिल जाएगा। काफ़ी दबाव के बाद यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल भर्ती को लेकर काफ़ी सजग हो चुका है। रिजल्ट का क्रम किस प्रकार से होगा ये भी बताएंगे। चलिए देखते हैं रिजल्ट का क्रम किस प्रकार से होने वाला है। सबसे पहले हम आपको बताए थे कुछ दिन पहले कि आपके मुख्य सेविका भर्ती का रिजल्ट आने आएगा, लेकिन कुछ टेक्निकल इशू जो अभी तक सुप्रीम कोर्ट ने, जो कोर्ट ने इसे ठुकरा दिया है, इस रिजल्ट को अभी स्टे लगा दिया है, तो मुख्य सेविका भर्ती का रिजल्ट नहीं आने वाला। हाँ, वीडियो री एग्जाम 2018 का जो रिजल्ट है वो जनवरी में जाने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इस महीने जो वीडियो 2018 का जो री एग्जाम हुआ था उसका रिजल्ट नहीं आ पाएगा, तो इस महीने आपका सबसे बड़ा रिजल्ट होने वाला है लेखपाल का रिजल्ट, जो अगले पाँच दिनों के भीतर जारी कर दिया जाएगा। इसके अलावा एएसओ और जेई वाले अभ्यर्थी लगातार धरना प्रदर्शन दे रहे हैं। आयोग में आप 40 दिनों से भी अधिक समय हो चुका है और लगातार लखनऊ के इको गार्डन में शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन दिया जा रहा है। उन्हें जेई अब 2018 वाले अभ्यर्थियों का भी समर्थन मिल रहा है, तो आप समझ सकते हैं 2018 की वैकेंसी और 2019 की वैकेंसी, दोनों भर्तियों के जो अभ्यर्थी हैं लगातार मिल के धरना प्रदर्शन दे रहे हैं और 40 दिनों से अधिक समय हो चुका है। चार से पाँच साल, जी हाँ दोस्तों, 18 से 23 है, पाँच साल छः साल होने वाले हैं जेई के भर्ती के। वहीं जो एएसओ भर्ती वाले अभ्यर्थी हैं उनके पाँच साल से ज़्यादा समय होने वाला है।
तो अभी तक उनका भी फाइनल रिजल्ट रुका हुआ है। और कारण यही बताया जा रहा है कि एक कमेटी का गठन किया जाएगा, कमेटी के अनुसार रिजल्ट आपका तय किया जाएगा। तो इतने दिनों से आयोग अभी तक कमेटी का गठन नहीं कर पा रहा है। तो आयोग से लगातार अभ्यर्थी मिल रहे हैं, धरना प्रदर्शन दे रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, कुछ समस्या का हल निकलता हुआ नहीं दिख रहा है। जहाँ तक उम्मीद यही है कि अभ्यर्थी लगातार डटे रहेंगे और आपका रिजल्ट भी जल्द से जल्द देखने को मिल सकता है। उम्मीद है कि आपका रिजल्ट अगले महीने ज़रूर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इस महीने अब उम्मीद न के बराबर है। जी हाँ दोस्तों, उम्मीद अगर खुदा न खास्ता अगर सब कुछ ठीक रहा तो अगले महीने आपका रिजल्ट आ सकता है, लेकिन इस पर कुछ क्लियर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपका रिजल्ट अगले चार पिछले सॉरी पिछले तीन से चार महीने से लगातार यही कयास लगाया जा रहा है कि अब आएगा अब आएगा, लेकिन अभी तक कोई बात नहीं स्पष्ट दिखाई दे रही है। तो इसके अलावा जो भी भर्तियां हैं और बारह सौ बासठ पोस्ट जो जूनियर असिस्टेंट का मेंस का एग्ज़ाम था, उसका रिजल्ट आपको देखने को मिल सकता है अगले दस दिनों के अंदर। जी हाँ दोस्तों, वो भी रिजल्ट लगभग लगभग तैयार हो चुका है, बस रिलीज होने वाला है, जल्द ही उसका भी रिजल्ट आपको देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर लेखपाल का रिजल्ट हो गया, वीडियो 2018 का रिजल्ट हो गया और बारह सौ बासठ पदों का जो है जे ए जूनियर असिस्टेंट मुख्य परीक्षा का रिजल्ट आपको अगले दस दिनों के भीतर देखने को मिल सकते हैं। जहाँ तक ये वीडियो 2018 के रिजल्ट की बात ही की है तो उसकी संभावना थोड़ी सी कम है, उस पे अभी क्लियर एविडेंस नहीं मिल रहे हैं, जिसके कारण हम आपको क्लियर नहीं बता सकते कि उसका रिजल्ट कब आएगा। लेकिन बारह सौ बासठ जूनियर असिस्टेंट का आपको अगले दस दिनों के भीतर देखने को मिल जाएगा। तो इससे संबंधित कोई नई अपडेट आती है तो हम आपके सामने अपडेटेड वीडियो लाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में अब इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।